श्रीनाच जी गुरुजी को अलक आदेश, माभगवती को अलक आदेश, राची वाले भाहिरब बाबा को अलक आदेश, आप सभी को आदेश आदेश मोहिनी परिसादना, बहुत लोग वहुत तरह से मोहिनी की सिद्धे करते हैं, उसी में एक विधान है मोहिनी परिसादना का, मोहिनी परिसादना करके आप पूरे विशव को मुहते हैं, मोहिनी परी साधना करके आप पूरे विश्व को मुहते हैं, मतलब आपके सामने जो बैठ जाएगा, वो आपके बाहर नहीं जा सकता है। तो देखे, परी साधना खुद में एक बहुती विचित्र साधना होती है। जब आप माभगवती का, महादेव का, भैरव का या किसी भी देवता का आप जब आवाहन करते हैं, जब साधना करते हैं, तो वो एक हायर एंटिटी है जो आपके उपर अपना कृपा बरसाते रहत है, ठीक है, लेकिन जब आप ऐसी एंटिटी का साधना करते हैं, जैसे मैंने पहले यक्षिनी साधना में भी बताया है, तो आप उसको अपने उप्योग के लिए रखते हो, ठीक है, तो किसी भी अगर आप उप्योग के लिए किसी वस्तु को रखोगे, तो उसका एक रेट रहना होगा, तो जो मोहिनी साधना है, अभी मैं मोहिनी साधना दे रहा हूँ, क्योंकि अभी नवरातर है, नौ दिन में आप लोगों का सिध्ध हो जागा, मोहिनी परी साधना, इसके अलावा अगर अभी आप लोग नहीं कर पाईएगा, जो नवरातर आ रहा है, उसमें तो फिर बाई में मुझे लगता है कि मुहिनी परी एकादश्री होता है, तो उस समय आप शुरू करिएगा, तो अभी जैसे नवरात्र में 9 दिन करना होता, उस समय आपको 11 दिन इसी जाप को करना होगा, जरूत क्या क्या होता है इस जाप में, तो इस जाप में आपको मुहिनी साधना जबाब करते हैं, तो इस्ट इसके विश्णू होगे, तो एक विश्णू के आपके वस्त तस्वीर होने चाहिए, और एक तस्वीर होने चाहिए माभगवती जगंबी के का, ठीक है, तो नवरात्र में ऐसे बिए पूझा करेंगे तो माभगवती का आप तस्वीर रखेंगे तो पहले जो भी पूझा विधी है, पूझन विधी से विश्णु जी का और माभगवती का पूझा करें रोज जितनी चीजे चढ़ानी होती हैं, रोज चढ़ाएं, जो मैंने पहले अपने वीडियो में बताया है, तो मा भगवती का पहले पूजा कर ले, मतलब सबसे शुरू जो होता है वो गुरू के पूजा से होता है, गुरू के आद गनेश का पूजा, गनेश के बाद 10-11 लेकिन साथ हजार से ऊपर आपका जाप होना चाहिए अभी क्या है जब आप पूरा कर लेंगे तो दस्वे दिन, दशमई के दिन आप सिर्फ मधू से हवन करेंगे इसमें स्वाहा लगा करेंगे तो मंत्र में आप लोगों के लिए तीन बार पढ़ दे रहा हूँ, आप मंत्र सुन लें, जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख नगर के रूप मोहिनी, आवे आधीरात, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग हुमफट, फिर से सुनिए, जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख देखनगर की रूप मोहिनी आवे आधीरात दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग-क्लिंग हुमफट देखिया यहाँ पर बीज क्लिंग है क्लिंग और साबर मंत्र है तो अपने भिहरी भाशे में है जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख नगर की रूप मोहिनी, आवे आधी रात, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग हुमपट, इस मंत्र को अगर आप सिद्ध कर लेते हैं, तो आप में आपकी मोहिनी सिद्ध हो जाएगी मतलब विश्व का कूज भी आप आप अगर कहीं जा रहे हैं, तो आप आपको लगता वो काम नहीं होगा, कोई वेक्ति आप से बिल्कुल विरोध में है, तो उनके सामने आप बैठ जाईए और बस मन में ये जाब करते रहिएगा, या फिर घुसने से पहले 11 बार जाब कर लिएगा, तो जो बिल्कुल ही आपका महौल है, वो आपके फेवर में हो जागा, जैसे किसी वेक्ति से आपको काम निकालना है, आप जाकर के उनके सामने बैठ गया है, आप जैसे सामने बैठ है, उनके नहीं आज के लिए, मोहनी परी साधना इतना ही है, बहुत ही सिंपल है, नौ दिन जाप करो, दस पर दिन आप हवन कर लो, और इसके बाद मैं मोहनी यक्षिनी की साधना आप लोगों दूँगा, लेकिन उसको करने का भी समय नहीं आए, तो मैं कोशिश करता हूँ कि साधनाएं ऐसे दूँ, जो कि आप इमिडेट में कर सको, या 10-15 दिन में कर सको, तो मोहनी परी साधना करो, और उसके इसका क्या आप लोगों को अनुवा होता है मुझे जरूर बथाना, इसके अलावा, कल मैं एक यक्षिनी साधना दूंगा, बहुत योगी यक्षिनी की साधना है, दोमेशवरत अंतर से, आप लोगों को बहुत असे अलाब होगा, आप लोगों को मेरे मेरे किताब करें तो हैंडबुक आफ पारनॉर्मल इंवेजिकेटर मिलता है एमेजॉन पे प्लिपकाट पे पूरे दुनिया में आप जहां जाएगा आपको यह किताब मिल जाएगी मुझे से डारेक्ट अगर बात करना है तो कॉल मी फॉर आप डाउनलोड कर लीजिए उसमें आप रूद्रनाथ सर्च किजिएगा रूद्रनाथ सर्च करके वहां पर कॉलिंग आप्शन रहता है आप मुझे कॉल करके मुझे बात कर सकते हैं इसके अलावा बहुत ही मर्जंसी हो तो बात तो 9431188585 यह मेरा WhatsApp नमबर है इस पर आप मैसेज छोड़ दीजेगा अगर मुझे लगेगा जुरात है तो मैं आपको रिप्लाइब करें आप सभी गवालाक आदेश आदेश आदेश